Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. इस video में हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे और आज के video में हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, WeightInitialization Techniques। ठीक है, सो हम लोग सीख रहे हैं कि हम अपने न्यूरल नेटवर्क को इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं और न्यूरल नेटवर्क को इम्प्रूव करने का एक बहुत सॉलिड तरीका होता है कि अगर आप सही तरीके से वेट्स को इनिशियलाइज करो। तो ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसीलिए मैंने इसके ऊपर काफ़ी डिटेल में video बनाया है। रिकॉर्डिंग करने के टाइम मुझे रियलाइज़ हुआ कि video थोड़ा लंबा बन गया है, इसलिए मैंने पूरे video को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। फर्स्ट पार्ट में मैं आपको बहुत प्यार से समझाने वाला हूँ कि क्या नहीं करना चाहिए, किस तरह का WeightInitialization टेक्निक यूज़ नहीं करना चाहिए। ये हमारे आज के video का टॉपिक है। और इन द नेक्स्ट video जब हम लोग सीख जाएंगे कि क्या नहीं करना है, मैं आपको वो टेक्निक्स बताऊंगा जो आज की डेट में यूज़ होते हैं और आपको फॉलो करने चाहिए। साथ ही साथ मैं आपको उनका केरास कोड भी रन करके दिखाऊंगा। So that's the plan. Let's start the video. So guys, WeightInitialization technique का जो डिस्कशन है ना, वो हम लोग एकदम स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे because it is a very important topic. हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि WeightInitialization important होता क्यों है, क्यों पढ़ना चाहिए इसके बारे में। अब ये समझने के लिए आपको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा, जहाँ पे मैंने आपको ये समझाया था कि एक न्यूरल नेटवर्क काम कैसे करता है। सो ये हमारे पास एक न्यूरल नेटवर्क है और ये रहे वो सीरीज ऑफ स्टेप्स जो फॉलो करके ये न्यूरल नेटवर्क प्रिडिक्शन करेगा। सो स्टेप वन में आप क्या करते हो कि आप अपने सारे पैरामीटर्स को इनिशियलाइज करते हो। पैरामीटर्स मतलब जितने भी आपके वेट्स हैं और जितने भी आपके बायसेस हैं, आप इनको एक इनिशियल वैल्यू देते हो। ठीक है, फिर आप एक ऑप्टिमाइजेशन एल्गोरिदम चूज करते हो और फिर आप ये चार स्टेप्स को रिपीट करते हो। उसमें सबसे पहला स्टेप है फॉरवर्ड प्रोपोगेशन, जहां पे आप क्या करते हो, आपको जैसे ही एक इनपुट मिलता है आप उस इनपुट को इस नेटवर्क में भेजते हो और फॉरवर्ड प्रोपोगेशन यूज करके वाई हैट कैलकुलेट करते हो। बेसिकली एक गिवन इनपुट के लिए आउटपुट कैलकुलेट करते हो। फिर आप उस आउटपुट से लॉस कैलकुलेट करते हो। लॉस के बेसिस पे आप हर पैरामीटर का ग्रेडियंट कैलकुलेट करते हो, जिसको आप ग्रेडियंट डिसेंट के स्टेप में भेजते हो, जहां पे आप अपने सारे पैरामीटर्स को अपडेट करते हो। ये सब कुछ मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था। बट अगर आप नोटिस करो, इस पूरी चीज में जो सबसे पहला स्टेप है वो काइंड ऑफ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर ही डिसाइड हो रहा है कि न्यूरल नेटवर्क परफॉर्म कैसा करेगा। ट्रस्ट मी, अगर आप अपने इनिशियल पैरामीटर वैल्यूज को गलत लेके चलते हो, कई तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। मैं आपको कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में बताता हूं। सबसे पहला जो प्रॉब्लम हो सकता है वो है वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम।
दूसरा जो प्रॉब्लम हो सकता है वो है एक्सप्लोडिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम। तीसरा जो प्रॉब्लम हो सकता है वो है स्लो कन्वर्जेंस, मतलब आप सही आंसर पे बहुत देर के बाद पहुंचोगे, राइट। ये तीनों प्रॉब्लम्स आप फेस कर सकते हो अगर आपने जो वेट्स इनिशियलाइज किए हैं वो सही नहीं है। इनफैक्ट ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि 2000 के अराउंड Deep Learning का रिसर्च जो था वो एकदम ही स्टॉप हो गया था, एकदम ही रुक गया था because of this problem, vanishing gradient problem. और जब लोगों ने सॉल्यूशन निकाला तो उनको पता चला कि दो बड़े कल्प्रिट्स हैं। पहला Sigmoid एक्टिवेशन फंक्शन और दूसरा था रॉन्ग WeighTinitialization Technique। इन दोनों रीजंस की वजह से वेट, uh, वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम हो रहा था और इसका सॉल्यूशन 2000 में नहीं निकल रहा था, ठीक है। तो उसके बाद से अब कंटिन्यूअसली क्या हो रहा है, uh, WeighTinitialization Technique के ऊपर काफ़ी रिसर्च चलता आ रहा है, ठीक है। तो आज के video में मेरा प्लान क्या है कि पहले मैं आपको, आ, कुछ रॉन्ग WeighTinitialization Techniques के बारे में बताऊंगा, जो चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए, और इससे हमें सीखें, हम सीखेंगे कि क्या नहीं करना है, और फिर हम पढ़ेंगे what to do. Basically आज की डेट में जो सही WeighTinitialization Techniques हैं वो हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, और फिर हम उसको इम्प्लीमेंट भी करेंगे using Keras. So guys let's start with, uh, कुछ ऐसे WeighTinitialization Techniques जो हमें फॉलो नहीं करने हैं, ठीक है। Uh, उनमें सबसे पहला जो केस है वो है ज़ीरो इनिशियलाइजेशन का। ज़ीरो इनिशियलाइजेशन मतलब आप अपने सारे वेट्स का वैल्यू शुरू में ज़ीरो सेट कर रहे हो। ऑनेस्टली आपको ऐसा नहीं करना है, मैं आपको थोड़ी देर में रीज़न दूंगा और ये आपको पता भी होना चाहिए। In fact this is a very famous interview question on Deep Learning, जहाँ पे पूछा जाता है कि बताओ क्यों आपके वेट्स का इनिशियल वैल्यू ज़ीरो नहीं होना चाहिए, सारे वेट्स का। यही हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। डिस्कशन के पहले मैं आपको पूरा सेटअप समझा देता हूँ। हम लोग एक रिग्रेशन प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हैं, छोटा सा कुछ भी एक रिग्रेशन प्रॉब्लम इमेजिन कर लो, जहाँ पे आपके पास दो इनपुट्स हैं और एक कुछ आउटपुट निकलेगा, जैसे कि CGPA और IQ के बेसिस पे हमें पता करना है कि स्टूडेंट का पैकेज कितने लाख्स का लगा, ठीक है। हमारा जो न्यूरल नेटवर्क है वो बहुत ही सिंपल है, दो न्यूरॉन्स हैं हिडन लेयर में and there is this single neuron in the output layer. यहाँ पर आपका लीनियर एक्टिवेशन फंक्शन है because regression problem हम सॉल्व कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, हम तीन केसेस डिस्कस करेंगे। uh, पहला केस होगा जब हम RELU को पकड़ के बात करेंगे, मतलब इस एक्टिवेशन फंक-, इस न्यूरॉन और इस न्यूरॉन का activation function would be ReLU. फिर हम लोग सेकेंड केस में टैनएच पकड़ के बात करेंगे और फिर हम लोग थर्ड केस में Sigmoid पकड़ के बात करेंगे।
और तीनों के थ्रू हमें पता करना है कि वेट्स शुरू में ज़ीरो क्यों नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो चलो लेट्स स्टार्ट आवर डिस्कशन। थोड़ी देर के लिए हम लोग मान लेते हैं कि ये जो एक्टिवेशन फंक्शन है ये RELU है और ये भी RELU है, ठीक है। अब मान लो आपने इनपुट दिया एक्स वन एक्स टू का, तो हम सबसे पहले निकालेंगे कि इस न्यूरॉन का और इस न्यूरॉन का एक्टिवेशन क्या होगा, ठीक है। एक्टिवेशन है A one one and A one two. तो सिंपल सी बात है, A one one will be equal to max of zero comma Z one one, where Z one one is equal to ये वाला वेट मल्टीप्लाइड बाय ये W one one X one plus ये वाला weight multiplied by W one two one multiplied by X two plus इसका खुद का बायस, राइट। सिमिलरली अगर आप इसका एक्टिवेशन निकालो तो ए वन टू हो जाएगा max of zero comma Z one two, where Z one two will be equal to, uh, ये वाला weight W one one two multiplied by X one plus W one ये वाला weight multiplied by X two plus इसके खुद का बायस, राइट। अब हमने क्या अज्यूम किया था कि हमारे सारे वेट्स ज़ीरो हैं और हमने बायसेस को भी मान लिया चलो कि वो ज़ीरो हैं। तो इस लॉजिक से क्या होगा कि ये जो पूरा टर्म है ये ज़ीरो हो जाएगा और सिमिलरली ये वाला टर्म भी ज़ीरो हो जाएगा, और इन दोनों के ज़ीरो होने की वजह से ये भी ज़ीरो हो जाएगा और ये भी ज़ीरो हो जाएगा। इन शॉर्ट आप बोल सकते हो कि इस न्यूरॉन, इस लेयर में जो दोनों आपके नोड्स हैं उनका एक्टिवेशन एज इन उनका आउटपुट इज ज़ीरो और उससे भी बड़ी बात इक्वल, इक्वल एंड ज़ीरो। अब यहाँ पे आप बहुत ईजिली समझ सकते हो कि आप करना क्या चाहते हो। आप बैक प्रोपोगेशन अप्लाई करना चाहते हो। बैक प्रोपोगेशन में आप क्या करते हो, कोई भी एक पर्टिकुलर वेट को पकड़ो, मान लो आपने इस वेट को पकड़ा, आप इसको अपडेट करना चाहते हो यूजिंग दिस अपडेट रूल, और इसी तरीके से आप चारों के साथ यही करने वाले हो। बट अगर आप सोच के देखो कि जब आप ये पर्टिकुलर डेरिवेटिव निकालने जाओगे तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, एक पॉइंट पे जा करके इस एक्टिवेशन का भी डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा। बट सिंस ये चीज़ ज़ीरो है तो इसका डेरिवेटिव भी ज़ीरो होगा, जिसकी वजह से ये पूरा जो टर्म है ये खुद ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब डब्ल्यू वन वन पुराना और नया सेम रहेगा, बेसिकली नो अपडेट का केस हो जाएगा। इन शॉर्ट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपने रेल्यू एक्टिवेशन फंक्शन लिया और आपने अपने सारे वेट्स का वैल्यू ज़ीरो सेट कर दिया तो ट्रेनिंग होगा ही नहीं, no training will take place. सोच के देखो ना, क्योंकि ये डेरिवेटिव कैलकुलेट करते टाइम ये ज़ीरो हो जाएगा तो डब्ल्यू वन वन अपडेट नहीं होगा, डब्ल्यू वन वन अभी भी ज़ीरो है। फिर आप जेड वन वन निकालोगे, सिंस सब कुछ ही ज़ीरो है, आपका फिर से आपका, अ, टर्म ऐसा ही रहेगा और वो कॉन्स्टेंटली ज़ीरो ही रहेगा, ट्रेनिंग कभी होगा ही नहीं, एंड फॉर एवर आपके वेट्स का वैल्यू ज़ीरो में फंस के रह जाएगा। सो दैट इज़ वाई अगर आप एक रेल्यू एक्टिवेशन फंक्शन यूज़ कर रहे हो तो आपको ज़ीरो का वेट अपडेट, वेट इनिशियलाइज नहीं करना चाहिए। अब हम लोग टैन एच का बात करते हैं। टैन एच में भी बिल्कुल सेम चीज़ होगी और वैल्यूज़ हमेशा ज़ीरो पे रुक जाएंगी। उसका रीज़न ये है कि टैन एच के केस में फॉर्मूला ये नहीं होता। टैन एच के केस में फॉर्मूला हो जाएगा A one one is equal to E to the power Z one one minus E to the power minus Z one one divided by E to the power Z one one plus E to the power Z one one minus Z one one. अब Z one one since zero है तो ऊपर ये वाला टर्म वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, वन माइनस वन ज़ीरो। तो बेसिकली ए वन वन फिर से ज़ीरो ही आएगा और ए टू टू भी फिर से ज़ीरो आएगा, तो इन दोनों का डेरिवेटिव फिर से ज़ीरो होगा, ये वाला पूरा टर्म फिर से ज़ीरो होगा और आपका ये सारे वेट्स फिर से अपडेट नहीं होंगे और during the entire training weights आपके ज़ीरो ही रह जाएंगे, बेसिकली ट्रेनिंग होगा ही नहीं। अब ये दोनों सिनेरियोज मैं आपको कोड में दिखाता हूँ।
तो गाइज ये छोटा सा पॉइंट प्रूव करने के लिए मैंने एक नोटबुक बनाया है जिसमें मैंने ये छोटा सा डेटा सेट लिया है जिसमें दो इनपुट कॉलम्स हैं और आपका हम लोग एक बाइनरी क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हैं। अ, फिलहाल हमारा डेटा सेट ऐसा दिखाई देता है, देर आर टू क्लासेस। ये सारे टॉय डेटा सेट्स आपको पता ही होंगे। मैंने यहाँ पे एक्स और वाई एक्सट्रैक्ट किया है, अ, फिर मैंने मॉडल बिल्डिंग की है। मॉडल मैंने बिल्कुल वही बनाया है जो मैंने आपको दिखाया था। अ, आपके मान लो यहाँ पे दो लेयर्स हैं, हिडन लेयर में और एक आउटपुट लेयर है, और ये दोनों रेल्यू है और ये रहा मेरा मॉडल। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मॉडल डॉट गेट वेट से सारे जो वेट्स हैं, जो डिफ़ॉल्ट वेट्स केरास सेट करता है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। These are the default weights and biases. मैंने क्या किया, मैंने सारे डिफ़ॉल्ट वेट्स एंड बायसेस को चेंज करके, आ, ये बना दिया है।
ये देखो मैंने यहाँ पे एन पी डॉट, अ, वंस नहीं करेंगे, हम लोग ज़ीरोस करेंगे। ये मैं कुछ चीज़ें टेस्ट कर रहा था आगे के कोड्स के लिए। So I replace this entire thing with zeros. इससे क्या हो जाएगा कि हमारे सारे के सारे वेट्स और बायसेस जो हैं वो सेट हो जाएँगे इक्वल टू ज़ीरो। ये देखो पहले ये थे डिफ़ॉल्ट वैल्यूज, हमने उनको ओवरराइड करके सब कुछ को ज़ीरो कर दिया, ठीक है। अब मैं अपना मॉडल ट्रेन कर रहा हूँ, अ, हंड्रेड इपॉक्स, और एक बार ट्रेन कर लेते हैं आपके सामने ही। सो मॉडल ट्रेन हो रहा है। सो मॉडल ट्रेन हो गया और अब मैं देखो क्या कर रहा हूँ, मैं मॉडल डॉट गेट वेट्स कर रहा हूँ, ठीक है। मॉडल के ट्रेन होने के बाद वेट्स का वैल्यू फाइंड आउट कर रहा हूँ एंड यू कैन सी सब कुछ अभी भी ज़ीरो ही है, कुछ भी चेंजेस नहीं हुए, जैसा था वैसा ही है। और ये देखो गाइस, ऑब्वियसली हमारा मॉडल विल परफॉर्म टेरिबली। ये देखो सभी को वन बोल रहा है, तो फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी है, बट बहुत ही घटिया मॉडल है ऑब्वियसली। अब मैं जल्दी से आपके सामने दूसरा एग्जांपल दिखा देता हूँ, जहाँ पे what I will do is, अ, यहाँ पे RELU के बदले आई विल कीप tan h। सब कुछ बिल्कुल सेम होगा। अब इनिशियल वेट्स ये हैं केरास ने जो सेट किए, मैं सबको ज़ीरो कर रहा हूँ एंड यू कैन सी सब कुछ ज़ीरो हो गया और मॉडल को कंपाइल करके मैं रन कर रहा हूँ। और ये देखो मॉडल ट्रेन हो गया, मॉडल डॉट गेट वेट्स किया, स्टिल ज़ीरो, नथिंग चेंज्ड। और अगर मैं फिर से मॉडल को, उसका परफॉर्मेंस को प्लॉट करूँ, सी नथिंग।
Sigmoid के केस में डिस्कशन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाता है। Let me tell you why. So सब कुछ सेम है, सेटअप बिल्कुल सेम है, बस हमने ये कर दिया कि uh, ये जो हिडन लेयर है इसका एक्टिवेशन फंक्शन को हमने Sigmoid बना दिया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, फिर से हमारा जो हिडन लेयर है इसके दोनों नोड्स का आउटपुट कैलकुलेट करेंगे या एक्टिवेशन कैलकुलेट करेंगे। सो ए वन वन हो जाएगा sigmoid of Z one one, where Z one one बिल्कुल वही है जो ऊपर था, ये चीज़, और सिंस वेट ज़ीरो है तो ये ज़ीरो होगा। बट इस बार क्या होगा कि sigmoid of Z one one will be point five, because अगर Sigmoid का आपने देखा होगा आ, ऐसा रहता है तो ज़ीरो पे Sigmoid का वैल्यू इज पॉइंट फाइव, ठीक है। Going by the same logic A one two का वैल्यू भी हो जाएगा पॉइंट फाइव। सो इस बार जो आपके एक्टिवेशंस हैं वो ज़ीरो नहीं है, ये सबसे पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंस है।
तो चलो अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि अगर एक्टिवेशन ज़ीरो नहीं है तो क्या होगा। बट एक चीज़ यहाँ पे अभी भी नोटिस करने वाली है कि एक्टिवेशंस का वैल्यू अभी भी सेम है। सो कल को यहाँ पे अगर एक और नोड भी होता उसका भी वैल्यू पॉइंट फाइव ही होता, ठीक है। अब देखो हमें क्या करना है, हमें ये जो हमारे चार वेट्स हैं इनका वैल्यू अपडेट करना है। और अपडेट करने के लिए हम अपडेट रूल लगाते हैं। वेट का पुराना वैल्यू इज इक्वल, वेट का नया वैल्यू इज इक्वल टू वेट का पुराना value minus learning rate times ये, ठीक है। तो हम एक काम करेंगे, हम ये डेरिवेटिव कैलकुलेट करेंगे फॉर ऑल दीज फोर वेट्स। तो मैं एक बार आपको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं दिखा रहा हूँ del L del W one one का, इस वाले वेट का। इस वाले वेट का डेरिवेटिव क्या होगा, अगर आप चेन रूल लगाओ तो लॉस का derivative with respect to Y hat, Y hat का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू ये एक्टिवेशन, ये एक्टिवेशन का derivative with respect to Z one one और जेड वन वन का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू ये वाला वेट, ठीक है। सिमिलरली अगर हम इस वेट का डेरिवेटिव निकालें, ये वेट है अपना वन वन टू, तो सब कुछ सेम होगा यहाँ तक, आ, नहीं, इनफैक्ट ये दोनों टर्म्स सेम होंगे, del L by del Y hat, del Y hat del A one one, A one one भी नहीं होगा, I guess A one two होगा, क्योंकि हम अब इस रास्ते से वापस आ रहे हैं। A one two, A one two depend करेगा जेड वन टू पे और जेड वन टू डिपेंड करेगा डब्लू वन वन टू पे। अब हम लोग इस वेट के लिए निकालेंगे डेल एल डब्लू वन, ये वेट है टू वन। इस केस में ये तीन चीज़ें सेम होंगी, बस लास्ट में जेड वन वन डिपेंड करेगा डब्लू वन टू वन पे, और लास्टली हमें निकालना है del W one two two का वैल्यू। तीन चीज़ें सेम होंगी, लास्ट में बस del one Z two, Z one two will depend on, ठीक है। अब देखो यहाँ पे समझने की चीज़ ये है कि जब आप डेरिवेटिव्स निकाल रहे हो तो ये टर्म तो सभी में सेम है, ये टर्म सभी में सेम है, कुछ ऑब्जर्वेशंस हम ले रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और, A one one is equal to A one two, also Z one one is equal to Z one two, ठीक है। और बेसिकली आपका ए वन वन और ये ए वन टू बराबर है और जेड वन वन और जेड वन टू भी बराबर है। सो बेसिकली मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आपका ये वाला टर्म का भी जो डेरिवेटिव आप निकालोगे ये भी सेम होगा। तो ये तीनों टर्म्स चारों ही वेट्स में कॉमन है, बस अलग क्या है ये लास्ट वाला। अब लास्ट वाला हम निकाल सकते हैं। जेड वन वन को जब आप डब्ल्यू वन वन के हिसाब से डेराइव करोगे, ये देखो जेड वन वन यहाँ पे है, इसको जब आप डब्ल्यू वन वन के हिसाब से डेरिवेट करोगे, डिफरेंशिएट करोगे तो एक्स वन आता है। तो इन अ वे हम क्या कर सकते हैं, इस चीज़ के बदले लिख सकते हैं एक्स वन, ये पहला वाला इनपुट, ठीक है। जेड वन टू को अगर आप डिफ्रेंशिएट करोगे वन टू के हिसाब से तो फिर से यहाँ पे आता है एक्स वन। तो हम क्या कर सकते हैं, इस जगह पे इसको हटा के लिख सकते हैं X one, and going by the same logic इन दोनों जगहों पे आ जाएगा X two and X two. चाहो तो आप पीछे जाके देख सकते हो। तो इन शॉर्ट मैं बस आपको ये बोलना चाह रहा हूं कि ये जो है ये डेरिवेटिव और ये डेरिवेटिव ये दोनों हमेशा सेम रहेंगे, और ये डेरिवेटिव और ये डेरिवेटिव हमेशा सेम रहेंगे, ये आपको समझना है। सो इन शॉर्ट मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ फिर से देख लेना एक बार। I will take some other colour. तो डब्ल्यू वन वन ये वाला वेट और डब्ल्यू वन टू ये दोनों वेट, इन दोनों के डेरिवेटिव्स हमेशा सेम होंगे और इनका और इनका डेरिवेटिव्स हमेशा सेम होंगे। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये दोनों वेट्स, ये वाला वेट और ये वाला वेट जीरो से स्टार्ट हुआ, फिर इन दोनों का डेरिवेटिव भी हमेशा सेम होगा तो जब आप ये डिफ्रेंशिएट करके सब्ट्रैक्ट करोगे तो जो नया वैल्यू आएगा इन दोनों वेट्स का वो भी सेम होगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों वेट्स हमेशा साथ में ही बढ़ेंगे, इन दोनों वेट्स का वैल्यू हमेशा ही सेम रहेगा। सिमिलरली इन दोनों वेट्स का वैल्यू भी हमेशा ही सेम रहेगा। इस सेट का अलग वैल्यू होगा, इस सेट का अलग वैल्यू होगा, बिकॉज आप x2 से मल्टीप्लाई कर रहे हो और x1 से मल्टीप्लाई कर रहे हो। बट समझना क्या है यहाँ पे कि ये दोनों सेट बिल्कुल ऐसे बिहेव करेंगे जैसे ये दोनों एक सिंगल वेट है। तो आप ऐसे मान सकते हो कि यहाँ से ये दो वेट्स हैं ही नहीं, ये सिंगल वेट है। मतलब ये आपका पहला इनपुट है, यहाँ से दो वेट्स नहीं निकल रहे, यहाँ से सिर्फ एक ही वेट निकल रहा है। सिमिलरली ये जो दूसरा इनपुट है, यहाँ से भी दो वेट्स नहीं निकल रहे, एक ही वेट निकल रहा है, और इन अ वे वो एक सिंगल न्यूरॉन में ऐड हो रहा है। तो बेसिकली आपके ये जो दो न्यूरॉन्स हैं वो दो न्यूरॉन्स रहेंगे ही नहीं, वो सिर्फ एक न्यूरॉन की तरह ही बिहेव करेगा। ठीक है, अब इसको आप अगर थोड़ा एक्स्ट्रापोलेट करो, मान लो यहाँ पे अगर एक और न्यूरॉन होता तो इस इनपुट से एक और वेट यहाँ निकल रहा होता और इस इनपुट से भी एक और वेट यहाँ निकल रहा होता, बट ये वाला वेट, ये वाला वेट और ये वाला वेट, ये तीनों बिल्कुल सेम बिहेव करते। सिमिलरली ये वाला वेट, ये वाला वेट और ये वाला वेट बिल्कुल सेम बिहेव करते। सो इन शॉर्ट, अगर आपने Sigmoid यूज किया है और आपने अपने सारे वैल्यूज को जीरो से इनिशियलाइज किया है तो होगा क्या कि आपका ये जो हिडन लेयर है इसमें आप थाउजेंड लाख कितना भी, अ, नोड्स ऐड कर दो, it will act as a single node. ठीक है, so in short non linearity capture कर ही नहीं पाएगा क्योंकि वो बिल्कुल एक परसेप्ट्रॉन की तरह बिहेव करेगा। दैट्स द होल आइडिया। ठीक है, मैं आपको समझा दे रहा हूं कि जब आप, मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूं यहां पे कि आप यहां से कितने भी न्यूरॉन्स यहां पे ऐड कर दो, अगर आपने इन सबको Sigmoid दे रखा है और इन सारे वेट्स को आपने जीरो से इनिशियलाइज कर रखा है तो ये सारे के सारे बिल्कुल ऐसे बिहेव करेंगे एज इफ ये एक सिंगल नोड है और ये एक लीनियर मॉडल बन जाएगा। And this is a very important concept. I hope मैं आपको समझा पाया।
तो अपना पॉइंट दिखाने के लिए मैंने फिर से एक नोटबुक बनाया है। यू कैन सी बिल्कुल सेम वही डेटा है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया, बस इस बार हमारा मॉडल अलग है क्योंकि एक्टिवेशन फंक्शन है Sigmoid. ठीक है, अब आगे बढ़ रहे हैं, फिर से गेट वेट्स को फेच किया तो केरास ने जो वेट्स दिए थे वो हमने आपको दिखा दिए। अब हम सारे वेट्स को जीरो सेट करेंगे, ये देखो लाइक दिस। ठीक है, यहाँ पे मॉडल को कंपाइल किया, यहाँ पे मॉडल को ट्रेन किया, और मॉडल को ट्रेन करने के बाद जब मैंने गेट वेट्स किया तो देखो इस बार क्या हो रहा है। ये, uh, I will run it one more time, sorry, uh, ये मैंने थोड़ी देर पहले तीन न्यूरॉन्स के साथ किया था। एक बार मैं इस पूरे कोड को फिर से रन कर रहा हूँ।
ये देखो, ये है पहले इनपुट से निकलने वाले दो वेट्स जो दोनों अलग-अलग नोड्स को जा रहे हैं, और ये है सेकंड वाले इनपुट से निकलने वाले। ये देख रहे हो, पहले इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स का वैल्यू सेम है और दूसरे इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स का वैल्यू भी सेम है, बट अलग है दोनों, ठीक है। ये पॉइंट को और अच्छे से प्रूव करने के लिए मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर 10 नोड्स ऐड कर रहा हूँ हिडन लेयर में, ठीक है। तो अब हमारा जो मॉडल है वो ऐसा दिखाई देगा कि आपके टोटल मिला के, अ, 30 पैरामीटर्स हो गए, 20 वेट्स हो गए, टू क्रॉस टेन और 10 बायसेस हो गए, ठीक है। गेट वेट्स किया, ये रहे हमारे सारे वेट्स, थोड़े ज़्यादा वेट्स हो गए इस बारी, और फिर से हमने इनिशियल वेट सबका सेट कर दिया टू ज़ीरो, सब कुछ ज़ीरो कर दिया, ठीक है। मॉडल को फिर से ट्रेन किया, ये देखो हमारे वेट्स। नोटिस करना, पहले वाले इनपुट से जो 10 वेट्स निकल रहे हैं, जो 10 अलग नोड्स में घुस रहे हैं, वो सारे बिल्कुल सेम है, और जो सेकंड वाले इनपुट से सेकंड सेट ऑफ वेट्स निकल रहे हैं सारे नोड्स के लिए, वो बिल्कुल सेम है। तो एज इफ ये सारे वेट्स टाइड अप हैं और बिल्कुल एक सिंगल वेट की तरह काम कर रहे हैं, और ये भी सारे एक सिंगल वेट की तरह काम कर रहे हैं। इट मीन्स आपने भले ही 10 नोड्स ऐड किए हमारे हिडन लेयर में, but they are acting as a single node, ठीक है, लीनियर मॉडल बन गया। और ये पॉइंट प्रूफ करने के लिए अगर मैं आपको प्लॉट करके दिखाऊं डिसीजन बाउंड्री को, तो you can see this is the decision boundary which is a line. Line मतलब लीनियर मॉडल। भले ही आपने इतने सारे नोड्स ऐड किए बट कोई नॉन लीनियरिटी कैप्चर नहीं हो पाया। It is acting like a linear model, perceptron की तरह काम कर रहा है। आई होप आपको पॉइंट समझ में आया।
ये तो समझ में आ गया कि हम अपने वेट्स को ज़ीरो से इनिशियलाइज नहीं कर सकते। तो एक काम करते हैं, किसी नॉन ज़ीरो वैल्यू से इनिशियलाइज करते हैं, और अभी भी हम सारे वेट्स को सेम वैल्यू देंगे बट वो ज़ीरो नहीं होगा। थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हम अपने वेट्स और बायसेस को, अ, वैल्यू देते हैं 0.5 का, ठीक है। सारे वेट्स और बायसेस का वैल्यू इज 0.5, ठीक है। अब क्या होगा, मैं आपको पहले से हिंट दे देता हूँ। अ, ये बिल्कुल वैसे बिहेव करेगा जैसा हमने थोड़ी देर पहले Sigmoid में पढ़ा था। Sigmoid जहाँ पे ज़ीरो हम लेके चल रहे थे, बिल्कुल बिल्कुल वैसे ही बिहेव करेगा, सिर्फ लीनियर मॉडल बन के रह जाएगा। Let me give you an example. मान लो यहाँ पे RELU है, टैन एच और RELU और इनफैक्ट Sigmoid में भी सेम ही रिजल्ट आएगा, ठीक है। जल्दी से देखते हैं। ए वन वन हो जाएगा max of zero Z one one, where Z one one is W one one X one plus W one two one X two plus B one one, और ये value depending on the input कुछ नॉन ज़ीरो वैल्यू आएगी, this will not be equal to zero, कुछ पॉजिटिव वैल्यू आएगी अगर X one X two positive है तो, तो ये भी कुछ वैल्यू आएगा, this will also be non zero, ठीक है। सिमिलरली ए वन टू क्या हो जाएगा, max of zero comma Z one two, where Z one two is equal to, uh, W one one two X one plus W one two two X two plus B one two, ठीक है। This will again be not equal to zero and similarly this will not be equal to zero, ठीक है। बट एक चीज़ नोटिस करने वाली है कि सिंस ये वेट्स सारे बराबर हैं और एक्स वन एक्स टू दोनों में ही है और B one B one two का वैल्यू भी सेम है, तो जेड वन जेड मतलब Z one two will be equal to Z one one, जिसकी वजह से A one one will be equal to A one two. मतलब इस लेयर में जितने भी नोड्स होंगे उन सबका एक्टिवेशन तो सेम होगा। अब जैसे ही एक्टिवेशन सेम होगा तो आप फिर से देख सकते हो कि आपका एक पर्टिकुलर इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स का derivative will again be same. इसका मतलब एक इनपुट से निकलने वाले सारे के सारे जो वेट्स हैं उनका जो अपडेट होगा वो बराबर वैल्यू से होगा। तो इसका मतलब फिर से पिछले बार की तरह क्या होगा कि भले ही एक इनपुट से तीन चीज़ें निकल रही हैं या दो चीज़ें निकल रही हैं, वो ऐसे एक्ट करेंगे जैसे वो एक सिंगल वेट है। तो भले ही आप तीन नोड्स ऐड करो, it will act as if it will act as if there is a single neuron. Same चीज़ होगी जो थोड़ी देर पहले हुई थी, ठीक है। सो इन शॉर्ट हमने ये सीखा कि ना तो आप अपने वैल्यूज़ को ज़ीरो से इनिशियलाइज कर सकते हो, ना ही आप नॉन ज़ीरो कांस्टेंट वैल्यू से कर सकते हो, ठीक है। आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है कि आप अपनी वैल्यूज़ को रैंडमली इनिशियलाइज करो। ये तो हमें अब समझ में आ गया। अब बस एक चीज़ मैं करता हूँ, ये जो मैंने अभी आपके साथ डिस्कस किया ये मैं आपको कोड में दिखाता हूँ।
हम लोग सेम ही एग्जाम्पल लेके आगे बढ़ेंगे। अ, यहाँ पे बस मैं एक चीज़ इस बार अलग कर रहा हूँ। यहाँ पे RELU है और।
गेट वेट से मैंने इनिशियल वेट्स को निकाला और N P ones multiplied by point five कर दिया, तो अभी मेरे सारे वेट्स का जो वैल्यू है वो है आपका पॉइंट फाइव, ठीक है। मॉडल को कंपाइल किया है, मॉडल को ट्रेन किया है और ट्रेन करने के बाद जब मैंने गेट वेट्स निकाला, यू कैन सी एक इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स एक जैसे हैं, दूसरे इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स एक जैसे हैं, ठीक है। और ये देखो एक लीनियर मॉडल की तरह आपका मॉडल अब काम कर रहा है। और ये देखो गाइज, अब मैंने दोबारा जब इसको टैन के साथ किया तो टैन के साथ भी रिजल्ट बिल्कुल ऐसा है, ऑल्दो नंबर्स अलग हैं but you can you can see कि फिर से एक इनपुट से निकलने वाले सारे वेट सेम है, दूसरे इनपुट से निकलने वाले सारे वेट्स सेम है। और लास्टली मैंने Sigmoid के साथ भी टेस्ट कर लिया, सब कुछ सेम है। और ये देखो फिर से एक इनपुट से निकलने वाले वेट सेम है, दूसरे इनपुट से निकलने वाले वेट्स सेम है। इन शॉर्ट हमने अभी तक दो चीजें समझ में आ गई हमें। पहला, आप वेट्स को जीरो नहीं कर सकते, ठीक है, मॉडल ट्रेन ही नहीं होगा RELU और टैन के केस में। और आप सारे के सारे सेम नॉन जीरो वैल्यू से भी आप वेट्स इनिशियलाइज नहीं कर सकते, बिकॉज वैसा करने पे भी मॉडल ट्रेन तो होगा but it will act as a linear model, non linearity capture नहीं कर पाएगा, ठीक है। रीजन मैंने आपको बता दिया।
सो गाइज हमें दो बातें तो समझ में आ गई हैं। पहला, हम लोग ज़ीरो से इनिशियलाइज नहीं कर सकते हमारे वेट्स को। दूसरा, हम किसी नॉन ज़ीरो कांस्टेंट वैल्यू से भी इनिशियलाइज नहीं कर सकते। इसका मतलब हमें अपने हर वेट को एक अलग वैल्यू देना है। तो यहाँ पर हम अब Case 3 डिस्कस करेंगे, जहाँ पे हम रैंडम इनिशियलाइजेशन पढ़ेंगे। हम क्या करेंगे, हम अपने वेट्स को रैंडमली इनिशियलाइज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं दो केसेस आपको पढ़ाऊंगा। पहला होगा स्मॉल रैंडम वैल्यूज और दूसरा होगा लार्ज रैंडम वैल्यूज। पहले हम लोग डिस्कस करेंगे स्मॉल रैंडम वैल्यूज का केस, और let's discuss first about tanh and Sigmoid, और फिर हम लोग RELU को डिस्कस करेंगे। Uh, मैं आपको थोड़ा सेटअप समझाता हूँ। सो, मान लो हमारे पास एक ऐसा डेटा है जहाँ पर uh, हमारे पास इनपुट में 500 कॉलम्स हैं और आउटपुट में there is a single column, target column, ठीक है। uh, और इस तरह से मान लो हमारे पास 1000 रोज हैं, ओके। तो हमारा इनपुट शेप इज 1000 इंटू पाँच सौ। ऑल्सो हर रो में ये जो 500 नंबर्स हैं जो मिलकर के एक सिंगल रो फॉर्म कर रहे हैं, थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं कि ये सारे के सारे नंबर्स हमने एक गॉसियन
डिस्ट्रीब्यूशन से निकाले हैं। बेसिकली ये नॉर्मल है, ठीक है। अगर आप इन 500 नंबर को प्लॉट करोगे तो कुछ ऐसा कर्व दिखाई देगा, ठीक है। ये हमारा सेटअप है। अब आगे हमने क्या किया, हमने कुछ हिडन लेयर्स लगाए और तीन हिडन लेयर्स लगाए और तीनों में 500 500 नोड्स हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा हम लोग डिस्कशन करेंगे कि आ, क्या होगा अगर आप एक एक करके रोज़ को भेजते हो। मान लो आपने इस पहले रो के नंबर्स को उठाया और यहाँ से 500 वैल्यूज़ को इंसर्ट किया इस नेटवर्क में, ठीक है। और एक चीज़ और, हमने जो वेट इनिशियलाइजेशन किया है वो रैंडम है। और कैसे रैंडम है मैं आपको बताता हूँ। हमने इस तरीके से इनिशियलाइज किया है, N P dot random dot rand N, ठीक है। यहाँ पे मैंने शेप बता दिया 500 बाय 500, यहाँ पे 2500 वेट्स होंगे तो 500 बाय 500, और हमने इन सारे वेट्स को मल्टीप्लाई कर दिया 0.01 से। सो इन अ वे ये सारी स्मॉल वैल्यूज़ हैं, ठीक है। बायस को हमने फिलहाल सारे बायसेस को ज़ीरो से ही सेट कर दिया। This is the setup. अब समझने की कोशिश करना कि होगा क्या। हम फोकस करेंगे मान लो इस न्यूरॉन के आउटपुट के ऊपर, इसका एक्टिवेशन क्या होगा। इसका activation will be sigma W I X I, ठीक है। इन सारे वेट्स, जो सारे वेट्स यहाँ पे 500 वेट्स घुस रहे हैं और इन इनपुट्स का वेटेड सम। तो सिंस हमारा जो एक्साइज है वो खुद ज़ीरो से वन के बीच में है, नॉर्मलाइज्ड है, आ, क्योंकि आपका mean is zero and standard deviation is one, zero से या माइनस वन टू वन मान लो, माइनस वन टू वन के बीच में रेंज कर रहे हैं। और हमारे ये जो वेट्स हैं ये तो बहुत ही छोटे छोटे नंबर्स हैं, इस तरह के नंबर्स हैं। तो जब आप इस तरह के खूब सारे नंबर्स को मल्टीप्लाई करके फिर ऐड भी करोगे तो you can understand कि ये जो नंबर बनेगा, ये जो नंबर बनेगा, this will also be a small number, this will also be a small number, ठीक है। तो हमारा जो z है is a small number, okay. अब थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि यहाँ पे जो एक्टिवेशन फंक्शन है वो है tan h, ठीक है। tan h का I guess आपको ग्राफ पता है, tan h का ग्राफ ऐसा दिखाई देता है, ठीक है। ज़ीरो, अगर x का वैल्यू ज़ीरो है तो y का वैल्यू भी ज़ीरो होता है, और x का वैल्यू थोड़ा अगर ज़ीरो से ज़्यादा है तो यहाँ पे कहीं पे होगा, which is again very small, ठीक है। तो बस आप ऐसे समझो कि इस लेयर में जो सारे के सारे नोड्स हैं, जो 500 नोड्स हैं, इन सब का एक आउटपुट होगा, इन सब का एक एक्टिवेशन होगा। ये सारे के सारे activation will be very close to zero. सोच के देखो,
बिकॉज ये नंबर छोटा है, इसको जब आप टैन एच में भेजोगे तो ये ग्राफ आप देख के समझ सकते हो कि जो आउटपुट आएगा वो भी बहुत क्लोज टू ज़ीरो आएगा। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे हिस्टोग्राम प्लॉट किया। ये हिस्टोग्राम है हमारे इनपुट का, हमारा इनपुट जो हमने नॉर्मल गैस गॉसियन, अ, डिस्ट्रीब्यूशन से लिया था। तो जब इनपुट था तो वो ऐसा दिखाई दे रहा था। फिर मैंने क्या किया, ये जो हमारा लेयर है इसमें 500 एक्टिवेशंस निकलेंगे। इन 500 एक्टिवेशंस का जब मैंने हिस्टोग्राम प्लॉट किया तो वो कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, राइट, क्योंकि ज़्यादातर वैल्यूज़ आपके ज़ीरो के आसपास हैं। और सेम जब आप इन वैल्यूज़ को आगे भेजोगे, क्योंकि यहाँ पे भी जो वेट्स हैं ये बहुत छोटे वेट्स हैं, तो इनको भी जब आप आगे भेजोगे तो going by the same logic आपका जो हिस्टोग्राम है वो ऐसा दिखाई देगा, because most of the values would be very very close to zero. तो अब समझो इस बात को कि होगा क्या, अगर आपके सारे के सारे लेयर्स का activation is very close to zero, तो जब आप उसको डिफरेंशिएट करके ग्रेडियंट कैलकुलेट करोगे तो that will also be very very small and close to zero. और जैसे जैसे आप ये लेयर्स बढ़ाते जाओगे, बैक प्रोपोगेशन के टाइम खूब सारे छोटे-छोटे नंबर्स जब खूब सारे और छोटे-छोटे नंबर्स से मल्टीप्लाई होंगे तो फिर आपका जो ग्रेडियंट है it will be very small, और या फिर मान सकते हो it will be close to zero. और उसकी वजह से जब आप वेट्स को अपडेट करोगे तो since this derivative is very small और क्लोज टू ज़ीरो, कोई अपडेट होगा ही नहीं। इन अ वे आप बोल सकते हो कि, अ, आपका वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम अप्लाई हो रहा है, वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। तो सिंपल सा फंडा है कि अगर आप बहुत छोटे वेट्स के साथ इनिशियलाइज करते हो, लाइक 0.01 से मल्टीप्लाई किया हुआ, बहुत छोटे वेट्स के साथ जब आप मल्टी, अ, वेट्स इनिशियलाइज करते हो तो tan H will give you vanishing gradient problem, ठीक है। Sigmoid का भी अगर आप एनालिसिस करके देखो तो it will be almost same. Sigmoid के केस में बस क्या है कि ऐसा ग्राफ होता है, मतलब जब x का वैल्यू 0 होता है तो y का वैल्यू 0.5 होता है, तो उसका जो हिस्टोग्राम होगा वो इतना भयानक 0 तक नहीं होगा, वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यूज होंगी नॉन ज़ीरो, थोड़ा और फैला होगा ग्राफ, बट वहाँ भी आपको same to same vanishing gradient problem हो सकता है अगर आपका जो न्यूरल नेटवर्क है वो बहुत डीप है, मतलब उसमें खूब सारे लेयर्स हैं। शैलो न्यूरल नेटवर्क में प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि सारे ग्रेडियंट्स मल्टीप्लाई नहीं होंगे, बट डीप में बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं आपको समराइज करके बता रहा हूँ। In summary, if you use very small weights as your initial weights, मान लो इस तरह का, इस यूनिट के वेट्स को आप ले रहे हो, अगर आप टैन एच लेके पकड़ोगे तो बहुत तगड़ा वाला वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम होता है। हो सकता है कि आपके वेट्स अपडेट हो ही ना, ट्रेनिंग हो ही ना, सब कुछ ज़ीरो हो जाए। Sigmoid के केस में भी वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम अप्लाई होगा, उतना नहीं होगा जितना टैन एच में है, बट Sigmoid में भी ट्रेनिंग बहुत बहुत स्लो होगा या फिर होगा ही नहीं। RELU के केस में क्या है कि RELU के केस में फिर भी स्मॉल वैल्यूज बच जाएंगी, तो यहाँ भी होगा मतलब वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम, बट उतना नहीं because it's RELU, चीज़ें ज़ीरो नहीं होती हैं। तो यहाँ पे फ़ायदा क्या है, यहाँ पे बस ये है कि वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम उतना नहीं आएगा, बट जो ट्रेनिंग होगा it will be very slow, training will be very slow. जो कन्वर्जेंस है that will be very very slow. तो आपको रिजल्ट्स बहुत सारे ईपॉक्स के बाद दिखाई देंगे। ठीक है, मैं आपको इस चीज़ का थोड़ा डेमोन्स्ट्रेशन दिखाता हूँ।
सो गाइस, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दिखाता हूँ। अ, अगर आप वेट्स को बहुत छोटा से छोटे नंबर से इनिशियलाइज करोगे तो क्या होगा। सेम डेटा के ऊपर काम कर रहे हैं, अ, बस इस बार मैंने क्या किया है कि मैंने एक डीप न्यूरल नेटवर्क बनाया है जिसमें आपके पास चार हिडन लेयर्स हैं और मैंने सबको टैन एच एक्टिवेशन फंक्शन दिया है और ये इनपुट यहाँ पे नहीं होगा, right. So this is the neural network. मैंने सारे गेट वेट से फेच किया करंट वेट्स और मैंने सबको चेंज कर दिया। यहाँ पर you can see uh, कि मैंने जो वेट्स इनिशियलाइज किए हैं उनको पॉइंट जीरो वन से मल्टीप्लाई कर दिया रैंडन के साथ, और बाइसेस को मैंने ज़ीरो ही रहने दिया, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और सेट वेट से मैंने नए वेट सेट कर दिए। यू कैन सी ये है मेरे नए weights. All the weights are very very small, biases are zero, all the weights are very small. ठीक है, अब मैंने क्या किया, मॉडल को ट्रेन किया फॉर हंड्रेड ईपॉक्स, और जब मैंने ऐसा करने के बाद गेट वेट्स पे वापस फेच किए सारे वेट्स को ट्रेनिंग के बाद, यू कैन सी आप साइड बाय साइड कंपेयर करके देख सकते हो, जो आपका वेट्स है वो ना के बराबर अपडेट हुआ, देख रहे हो, वही जीरो जीरो सेवन, बहुत डेसिमल प्लेसेस में जाके थोड़े से चेंजेस हुए हैं, विच शोज कि एक्सप्लो, वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम यहाँ पर हुआ है। ठीक है, अगर आप थोड़ा नीचे जाओ, मैंने ग्राफ प्लॉट किया, you can see performance is very very bad, सबको वन बोल रहा है, फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी पे हमारा मॉडल काम कर रहा है। ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूँ RELU के केस में क्या होता है। सो, ये एक बहुत अच्छा विजुअलाइजेशन टूल है। यहाँ पे हमने इस तरह का डेटा सेलेक्ट किया और टू स्मॉल वेट्स सेलेक्ट किया है। जैसे हमने ट्रेनिंग स्टार्ट किया, यू वुड सी कि, अ, यहाँ पर you can see different labels are there. अब होगा क्या कि RELU है तो वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम उतना स्ट्रांगली नहीं आएगा, लेकिन यू वुड नोटिस कि बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा इस नेटवर्क को कन्वर्ज होने में, ठीक है, अराउंड थाउजेंड इपॉक्स लग जाएँगे। वही अगर आप कोई दूसरा WeightInitialization Technique यूज करते जो मैं आगे दिखाऊँगा, उसमें ये नेटवर्क बहुत जल्दी से कन्वर्ज कर जाता। Let me wait and you can see guys, almost पाँच मिनट वेट करने के बाद और डेढ़ हजार ईपॉक्स रन करने के बाद अब जा करके जो हमारा एरर है वो रिड्यूस हो रहा है और हमारा मॉडल अब कन्वर्ज कर रहा है। एंड यू कैन सी एक डिसीजन बाउंड्री आपको दिखने लगेगा। सो RELU के केस में आपका जो कन्वर्जेंस है that would be extremely slow अगर आप अपने वेट्स को बहुत स्मॉल वैल्यूज के साथ इनिशियलाइज करोगे।
अब हम लोग डिस्कस करते हैं random initialization but with large values, ठीक है। लार्ज वैल्यूज़ मतलब कितना लार्ज वैल्यूज़, मान लो सेम सेटअप है, आ, हमारे पास 500 इनपुट्स हैं, आ, और देर आर 3 हिडन लेयर्स, सभी में 500 500 न्यूरॉन्स हैं, बिल्कुल सेम प्रीवियस सेटअप है। तो इस बार हम लोग का जो वेट इनिशियलाइजेशन है वो बड़ा होगा, एज इन बिग नंबर्स होंगे, तो numbers could be in the range of 0 to 1। And yes, uh, इसी को Deep Learning में, uh, बड़ा बोला जाता है। 0 टू 1 के रेंज में ही अगर आप इनिशियलाइजेशन कर रहे हो तो this is a big number. Why? यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप कोई एक पर्टिकुलर न्यूरॉन का अगर एक्टिवेशन कैलकुलेट करो तो that will be sigma W I X I, right. अब अगर हर एक्स और हर डब्ल्यू 0 से 1 के रेंज में है और इस तरह के मान लो 500 वैल्यूज़ को आप ऐड कर रहे हो तो ये जुड़ करके 100 से 500 के रेंज में कुछ भी एक नंबर बन सकता है, विच इज़ क्वाइट बिग, ठीक है। तो मान लो अगर हम टैन एच या फिर Sigmoid का बात करें और मान लो हमने इस रेंज में नंबर्स को, अ, रैंडमली इनिशियलाइज किया 0 से 1 के बीच में, तो होगा क्या कि सैचुरेशन होने लगेगा। सैचुरेशन का मतलब sigma W I X I जो होगा हर नोड के लिए वो काफ़ी बड़ा होगा, लाइक 100 तक के रेंज में हो सकता है। आप खुद सोचो Sigmoid में अगर आप 100 डालो या टैन एच में 100 डालो तो वो सैचुरेट कर जाएगा। सैचुरेट करने का मतलब या तो उसमें हाईएस्ट वैल्यू लेगा या फिर नेगेटिव होगा तो हाईएस्ट नेगेटिव वैल्यू लेगा। तो यू कैन सी मैंने सेम जब हिस्टोग्राम प्लॉट किया, आ, फिर से इनपुट तो नॉर्मल है, बट जब मैंने एक्टिवेशंस का हिस्टोग्राम प्लॉट किया फॉर टैन एच तो आपकी सबसे बड़ी वाली वैल्यूज़ ज़्यादा आ रही हैं, माइनस वन और वन वाली, you can see in all the layers.
ठीक है, सिमिलरली जब आप Sigmoid के लिए सेम काम करोगे तो फिर से वही हो रहा है, सैचुरेटिंग वैल्यूज आ रही हैं। Sigmoid के केस में आउटपुट भी 0 से 1, because Sigmoid का आउटपुट 0 से 1 के बीच में होता है, tan h का आउटपुट माइनस वन से 1 के बीच में होता है। So basically because of this saturation दो चीज़ें हो सकती हैं, uh, या तो स्लो ट्रेनिंग होगा, मतलब कन्वर्जेंस वुड बी स्लो, और वर्स्ट के सिनेरियो में फिर से वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम हो सकता है। ये हमने पढ़ा था जब हमने वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम का video बनाया था। ठीक है, तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि अगर वेट्स थोड़े बड़े हैं और आपका activation function is tan h या Sigmoid, तो आपको बोलना है कि सैचुरेशन होगा because of these big values, ये टर्म बहुत बड़ा होगा और इसको जब आप, अ, भेजोगे अपने एक्टिवेशन फंक्शन में तो सैचुरेटिंग वैल्यूज़ आएंगी लाइक दिस, और उसकी वजह से या तो स्लो कन्वर्जेंस होगा या फिर वर्स्ट के सिनेरियो में वैनिशिंग ग्रेडियंट प्रॉब्लम भी हो सकता है। RELU का केस थोड़ा अलग है because ReLU is a non saturating function in the positive direction, ये ग्राफ होता है, तो यहाँ पे कोई रोक, रोक टोक नहीं है। तो जितना बड़ा डब्ल्यू आई एक्स आई होगा पॉजिटिव डायरेक्शन में, उतना ही बड़ा ReLU का आउटपुट भी होगा। मान लो इसका आउटपुट 250 था तो ReLU का आउटपुट भी 250 होगा। और फिर अगर ये नंबर्स बड़े हैं तो आपके ग्रेडियंट्स भी बहुत बड़े होंगे। ग्रेडियंट्स अगर बड़े हैं तो जब आप अपडेट करने जाओगे तो आप बहुत बड़े चेंजेस करोगे अपने वेट्स में, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपका ग्रेडियंट डिसेंट में आप बड़े-बड़े जंप्स लोगे लाइक दिस, और बेसिकली आपको अनस्टेबल ग्रेडियंट मिलेगा और अगेन आप सही सोल्यूशन पे नहीं पहुंच जाओ, नहीं पहुंच पाओगे। ठीक है, तो I hope आपको ये पूरा डिस्कशन समझ में आ रहा है। इन समरी, आप, uh, आप ज़ीरो से इनिशियलाइज नहीं कर सकते, आप नॉन ज़ीरो सेम वैल्यू से भी इनिशियलाइज नहीं कर सकते, आप स्मॉल रैंडम वैल्यू से इनिशियलाइज नहीं कर सकते, और आप लार्ज रैंडम वैल्यू से भी इनिशियलाइज नहीं कर सकते। ये चारों ही चीज़ें आप नहीं कर सकते, यही हमने अभी तक सीखा।
अभी हमने जस्ट डिस्कस किया कि आपका training would be very unstable, right? You can see यहाँ पर यही हो रहा है, आ, कुछ वेट्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और उनमें फ्लक्चुएशन भी बहुत होगा because आपके ग्रेडियंट्स बहुत बड़े वैल्यू लेंगे, जिसकी वजह से ट्रेनिंग वुड बी अनस्टेबल और आप सही रिजल्ट तक नहीं पहुंच पाओगे। ठीक है, you can see यहाँ पे it's trying hard but ये सही रिजल्ट तक नहीं पहुंच पा रहा है।
So that was the video guys. I know काफ़ी बड़ा था और, uh, काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट छुपे हुए थे। आई होप आपको पसंद आया और आपको चीज़ें समझ में आई। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe. Thanks for watching, bye.